hello दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों देखिए, काफ़ी दिनों बाद हम यहाँ पे वीडियो लेके आए हैं आप लोगों के लिए। दरअसल हुआ यूँ मित्र की बीच में थोड़ा तबीयत ख़राब हो जाने की वजह से हम वीडियो नहीं ला पा रहे थे, लेकिन अब आप लोगों को कंटिन्यू वीडियो मिलेगा मित्र। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। देखिए मित्र, यहाँ पे जो वीडियो हम करा रहे हैं ये आपके one day exam का, जो भी कोई भी कंपटीशन का एग्जाम हो मित्र, वहाँ पे आप लोगों को ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा और ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा मित्र। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें। चलिए शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का रहा है, निम्न में से कौन सरोवर या झील में तेज़ी से वृद्धि करते हैं। तो आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सरोवर या झील में तेज़ी से वृद्धि करते हैं। देखिए आपका ये यूपी पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए ऑप्शन फर्स्ट का है सिंगाड़ा, दूसरा है हाइड्रिला, तीसरा है जलकुंभी, चौथा है नागफनी। तो मित्र जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी जलकुंभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड का रहा है, वन के पेड़ों की छाल पर उगे मिलते हैं। तो आपको बताना है वन के पेड़ों की छालों पर क्या उगे मिलते हैं। देखिए ऑप्शन फर्स्ट का है जीवाणु, दूसरा है लाइकेन, तीसरा है कवक, चौथा है मांस। तो जो क्वेश्चन नंबर सेकेंड का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी लाइकेन। ठीक है मित्र, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड का रहा है, हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील किस जीव की वृद्धि से नष्ट हुई। तो देखिए ऑप्शन फर्स्ट का रहा है लेमना, दूसरा है हाइड्रिला, तीसरा है मगरमच्छ, चौथा है जलकुंभी। तो जो क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ यानी जलकुंभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार का रहा है, मरुस्थल में उगने वाले पौधे कहलाते हैं। तो आपको बताना है निम्नलिखित में मरुस्थल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं। देखिए मित्र ये आपका यूपी पीसीएस पे पूछा गया सवाल है। ये देख लेते हैं। देखिए ऑप्शन का रहा है मोजोफाइट्स, हाइड्रोफाइट्स, जीरोफाइट्स, हेलोफाइट्स। तो जो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी जीरोफाइट्स। ठीक है, मरुस्थल में उगने वाले पौधों को जीरोफाइट्स कहा जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच का है, पादप वृद्धि हेतु सबसे उपयुक्त है। तो आपको बताना है पादप वृद्धि हेतु सबसे उपयुक्त कौन सी मिट्टी है। देखिए ऑप्शन फर्स्ट का है बालू, दूसरा है दोमट मिट्टी, तीसरा है चिकनी मिट्टी, चौथा है बजरी। तो जो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी दोमट मिट्टी। ठीक है, देखिए ये भी आपका जो है यूपी पीसीएस में पूछा गया क्वेश्चन है मित्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः का रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी स्थान पर वनस्पति निर्धारित करता है। तो आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कारक है जो किसी स्थान की वनस्पति को निर्धारित करता है। देखिए करे प्रकाश, दूसरा है वर्षा, तीसरा है मृदा, चौथा है मृदा जल। तो जो क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी वर्षा। ठीक है, तो मित्र यहाँ पे जो हम क्वेश्चन करा रहे हैं बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन है मित्र, आप लोग इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन तो यहाँ पे नहीं दिख रहा है, फिर भी हम बता दे रहे हैं। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ ले रहे हैं, फिर ऑप्शन पे चलते हैं। देखिए अगर पौधे किस प्रकार के जल को अवशोषित करते हैं, मित्र यहाँ पे ऑप्शन दिया है गुरुत्वीय जल, केशिका जल, आर्द्रता जल, क्रिस्टलीय जल। तो मित्र जो क्वेश्चन एक बार हम फिर से पढ़ देते हैं। देखिए क्वेश्चन था पौधे किस प्रकार का जल अवशोषित करते हैं। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सात का वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी केशिका जल। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ का रहा है मरुस्थल पादप अधिकतर होते हैं। तो आपको बताना है मरुस्थल पादप जो है वो अधिकतर होते हैं। देखिए ऑप्शन फर्स्ट का है मांसल, दूसरा है शाकीय, तीसरा है पर्ववृत्तीय, चौथा है पर्णाभिवृत्तीय। तो मित्र जो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी मांसल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ का रहा है घास स्थलीय परितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसा होता है। देखिए ये भी आपका बी पी एस सी में पूछा गया सवाल है। देखिए कह रहा है सीधा, उल्टा, दोनों में से कोई नहीं, इनमें से दोनों। तो जो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी सीधा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस का रहा है पारितंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है। तो आपको बताना है पारि, पारितंत्र में ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है। देखिए कह रहा है सदैव उल्टा, सदैव सीधा, पहले उल्टा बाद में सीधा, डी करे किसी भी प्रकार का नहीं। तो जो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी सदैव सीधा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का रहा है एक तालाब के पारितंत्र में जीव भार का पिरामिड होता है। तो आपको बताना है एक तालाब के पारितंत्र में जीव भार का पिरामिड कैसा होता है। देखिए मित्र ये आपका एस एस सी स्नातक में पूछा गया क्वेश्चन है। देखिए कह रहा है सीधा, दूसरा है उल्टा, तीसरा है सीधा उल्टा, चौथा है किसी प्रकार का नहीं। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का वो हो जाएगा मित्र आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी उल्टा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह का रहा है खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है। तो आपको बताना है खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह कैसा होता है। देखिए ये टी जी टी में पूछा गया क्वेश्चन है।
तो जो क्वेश्चन नंबर तेरह का देख लेते हैं हम लोग। देखिए कह रहा है एक अदिशीय, द्विअदिशीय, चतुर्दिशीय, त्रिअदिशीय। तो जो क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी एक अदिशीय। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमने नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह का रहा है एक खाद्य स्तर के दूसरे खाद्य स्तर में जाने पर ऊर्जा का ह्रास होता है। तो देखिए कह रहा है बीस परसेंट, चालीस परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट। देखिए मित्र ये आपका सी डी एस में पूछा गया सवाल है और सी पी यू में भी ये क्वेश्चन आया हुआ था। देखिए तो जो क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फोर यानी नब्बे परसेंट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर पंद्रह का रहा है सर्वप्रथम पारिस्थितिक स्तूप की परिकल्पना प्रस्तुत की। देखिए ये आपका पी जी टी में पूछा गया सवाल है। कह रहा है चार्ल्स एल्टन ने, ओडम ने, डार्विन ने, टेंसले ने। तो जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी चार्ल्स एल्टन ने। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह का रहा है सूर्य प्रकाश में उगने वाले पादपों को कहते हैं। तो आपको बताना सूर्य के प्रकाश में जो पौधे उगते हैं उन्हें क्या कहा जाता है। देखिए ऑप्शन फर्स्ट का रहा है आतपोद्भिद, दूसरा है छायारागी, तीसरा है मरुद्भिद, चौथा है शैलोद्भिद। तो मित्र जो क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी आतपोद्भिद। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मित्र नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह का रहा है अधिक वर्षा वाले उष्ण क्षेत्र में भारी वर्षा होती है अतः वहाँ वन होते हैं। तो देखिए कह रहा है सदा हरित वन, दृढ़पर्णी वन, घास वन, मरुस्थल। तो जो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी सदा हरित वन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का रहा है उन क्षेत्रों में जहां ग्रीष्म में भारी परंतु शरद ऋतु में कम वर्षा होती है वहां वन मिलते हैं। तो देखिए कह रहा है सदा हरित वन, दृढ़पर्णी वन, घास वन, मरुस्थल। तो जो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी घास वन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस का रहा है वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें बादलों का बनना, बिजली कड़कना, तूफान व आंधियों का होना पाया जाता है। देखिए जो क्वेश्चन है आपका यूपी पीसीएस तथा छत्तीसगढ़ पीसीएस में पूछा गया सवाल है। देखिए कह रहा है समताप मंडल, क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल। तो जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड यानी क्षोभ मंडल, ठीक है। ये नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, और ये सीरीज का लास्ट क्वेश्चन होगा मित्र। देखिए कह रहा है लवणीय मृदा में उगने वाले पादपों को कहते हैं। तो आपको बताना है लवणीय मृदा में उगने वाले पादपों को क्या कहा जाता है। देखिए ये आपका क्वेश्चन बी पी एस सी में आया हुआ है। देखिए कह रहा है हेलोफाइट, आक्सीफ्लो आक्सीलोफाइट, कैजमोफाइट, लिथोफाइट। तो जो क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा मित्र वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी हेलोफाइट, ठीक है। तो मित्र हमने यहाँ पे आज बीस क्वेश्चनों को हल किया। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा मित्र। और अगर तक अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। वीडियो पूरा देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।